वर्लकप शुरू होने में अभी तीन चार महीने का समय है लेकिन सुनिल गवासकर सर ने भारती टीम के इस बल्लेबास को लेकर एक बड़ा बयान दे दिया है और इस बल्लेबास का नाम है इशान किशन आपको याद होगा इशान किशन के बारे में अभी हमने वीडियो थी जहां पर हमने कहा था कि T20 इंटरनाशनल में ICC मेंस रेंकिंग में इशान किशन भारत के एक मात्रह से बल्लेबास हैं जो कि टॉप 10 में है नंबर 7 पोजिशन बर हैं और इस सीडीज में शानदार परफॉर्मस करके भी दिखाया था पहले मैच में अची हत्तर फिर उन इन चौबर डनों की पारी के लिए कुल मिला कर तीन मैचस में इशान किशन में एक सो चौशा ट्रन बनाये लेकिन जब सुनिल गवासकर सर से पूझा गया कि क्या आपको लगता है कि इशान किशन वर्ल्ल कब टीम में जगे बनाने में सफल हो जाएंगे उन्होंने बहुत तक टेक्निकली एक अच्छी बात बताएंगे उन्होंने का कि देखी इशान किशन जब सरीके से बल्दबासी कर रहे हैं और अगर इस फॉर्म को उन्होंने कंटिन्यू किया तो 110 परसन वो वर्ल्ल कब में जगे बनाने में सफल हो जाएंगे 23 साल का ये खिलारी जो है वो और अस्ट्रेलिया के लिए फ्लाइट ज़रूर भरेगा अगर इसी तरीकर से परफॉर्मस के और उसके पीछे एक रीजन भी बनाएंगे उन्होंने का कि सिर्फ ऐसी बात नहीं है कि वो बल्लेबास के तौर पर खेलेंगे बल्कि आपके पास एक उप्शन देकर जाते हैं विकेट कीपर के तौर पर अगर माली जी की खुदाना खास्ता रिशब पंत अगर इंजियर्ड हो जाते हैं या उनका फॉर्म अच्छा नहीं है तो आपके पास एक उप्शन होगा कि एक ऐसी आपके पास खिलारी होंगे जो की बल्लेबासी भी कर सकते हैं और जो की इशायन किशन उससे पहले अगर जबर्दस परफॉर्मंस करते वें चले जाते हैं जिस सरीके से अभी कर रहे हैं तो फॉर शूर इशायन किशन ना सिर्व वर्लकप टीम में खेलेंगे बल्कि भारती चीम में चेगे बनाने में भी सफल हो जाएंगे और ये किसी और नहीं बल्कि लेजन सुनिल गवासकर सर का ये बयान है इसका मत्तब साफ है कि इशायन किशन को अब लगातार रन बनाने पड़ेंगे भारत के अभी भी दो मैंचेस बाकी हैं आज खिला जाएगा साथ आफरिका के खिलाब उसके बास संदे को भी मैच है और फिर आयर्लेंड इं पर बड़े नाम की बात नहीं होगी वहाँ पर बड़े काम की बात होगी और वैसे में इशान किशन लुतुराज गयकुआ रोहिट शर्मा अगर केज राहूल आ जाते हैं फिट हो जाते हैं रन बनाते हैं तो सबका नाम आएगा और कम से कम टीम इंडिया सूपर स्ट्रॉ और यह हो जाते हैं पर शर्मा की बाते हैं